जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं? Welcome to your KK4P classes. जो स्टूडेंट्स क्लास ट्वेल्थ के हैं और JEE MAINS की तैयारी कर रहे हैं, या फिर जो बच्चे ड्रॉपर हैं जो JEE MAINS की तैयारी कर रहे हैं एनआईटी या फिर ट्रिपल IT या फिर आईआईटीज के लिए, अगर वो तैयारी कर रहे हैं और उनका 75% से कम है, तो उनके लिए Good news है कि आपके पास ऑप्शन आ गया है कि आप अपना 75% criteria Remove करा सकते हैं। तो अब बोलोगे सर ये कैसे, क्योंकि पिछले साल से हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं कि 75% criteria हटना चाहिए, but high court supreme court सब हो गया, बट Remove नहीं हो पाया 75% criteria. बट इस बार आपके पास बिल्कुल गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो वो अपॉर्चुनिटी क्या है? तो ये आपको ट्विटर पे NTA ने एक अपडेट किया है कि आप लोगों से मांगा जा रहा है सजेशन कि NTA के थ्रू जो भी एग्जाम होता है, जैसे कि JEE MAINS हो गया, नीट हो गया, सीयूईटी हो गया, जो भी एग्जाम जो NTA कंडक्ट कराती है, वो NTA ने एक कमेटी गठन किया है और उसमें आपका सजेशन मांगा गया है कि आप लोग क्या चाहते हैं। तो ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम पहले अपना बात बोलते थे, हमारा NTA नहीं सुनता था, बट इस बार काफी प्रेशर है NTA के पास, क्योंकि जो नीट का क्वेश्चन लीक हुआ है उसके कारण से गवर्नमेंट बैकफुट पे है और काफी जो खामियां हैं, जो इंटरनल जो इनसिक्योरिटीज है, उस सबको देखा जा रहा है। ठीक है, उसके लिए ये सजेशन मांगा गया है। तो इसमें आपको 75% criteria को Remove करने का सजेशन अपडेट करना है। तो मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन जो एक्स हैंडल है, जो पहले ट्विटर था, उसमें अपडेट निकल के आया है कि तो ये एक्स हैंडल पे अपडेट आया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से कि a high level committee chaired by doctor K Radhakrishnan, former chairman of ISRO. तो यहाँ पे लिखा गया है the committee aims to recommend reforms in the examination process, reform the examination process, enhance data security protocols and review the structure and operation of National Testing Agency. Clear? तो इसमें एक चीज और है, the committee is seeking suggestion, views and ideas from stakeholders like students and parents. तो ये ध्यान रखने वाली बात है कि स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को मेनली रखा गया है कि स्टूडेंट्स और पेरेंट्स वो अपना सजेशन दे सकते हैं। तो ये आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि जो भी स्टूडेंट्स है, जो भी पेरेंट्स है, इवन टीचर को भी कहा गया है, बट फोकस है स्टूडेंट और पेरेंट्स पे, यानी आपका जो प्रॉब्लम है उसको आप शेयर करो, अपलोड करो इस पे। तो इसलिए आप लोग से Request है कि 75% criteria Remove करने के लिए आप लोग यहाँ पे अपना अपना फॉर्म अप्लाई करो। कैसे आपको यहाँ अपडेट करना है, यहाँ तो आपको सजेशन कहाँ पे सबमिट करना है, तो ये लिंक दिया हुआ है, ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग अपडेट कर देना। तो इस लिंक पे मैं क्लिक करूंगा तो ये आपको एक पेज खुलेगा। ओके, पेज खुलेगा, उसका प्रोसेस क्या है मैं आपको बता दे रहा हूँ।
ये पेज खुलेगा इस तरह का, reforms on examination process. Okay, तो यहाँ पे आपको क्लिक here to submit करना है। क्लिक here to submit, तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको सिंपली इस तरह से लॉगिन ओपन होगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली अपने मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी से लॉगिन करके अपना ओटीपी जनरेट करके आप यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। फिर आपको अपडेट करना है और अपडेट कीजिएगा तो इस तरह से आपका यहाँ पे विंडो खुलेगा। यहाँ पे आपका नाम दिखेगा, मोबाइल नंबर दिखेगा, स्टेट, ईमेल आईडी डाल दीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट किस डिस्ट्रिक्ट से, कैटेगरी कौन सा है, और यहाँ पे सजेशन रिकमेंडेशन यहाँ पर लिखना है आपको। तो ये अपॉर्चुनिटी है। तो आप लोग को सिंपली कौन कौन सा पॉइंट्स आपको अपडेट करना है उस फॉर्म में। देखो ऐसा है कि आपके पास बहुत चीज है, बहुत इश्यूज है, बट सारे इश्यूज आपका क्लियर नहीं हो सकता है। तो जो इंपॉर्टेंट इश्यूज है उसको आप अपडेट करो। मैक्सिमम बच्चे अगर वैसा करते हैं तो पक्का मैं चैलेंज करता हूं वो आपका 75% criteria Remove हो जाएगा। तो आप लोग 75% criteria पे मेनली फोकस करो, उसको Remove करो, और उसके बाद आपको जो JEE MAINS का जो अटेम्प्ट है वो इंक्रीज करने के लिए आप अपडेट कर सकते हो। जेईई एडवांस का अटेम्प्ट वो भी इंक्रीज करने के लिए आप लोग अपडेट कर सकते हो, या फिर जो मार्क्स है, जो परसेंटाइल आता है वो आपको मार्क्स मिलना चाहिए, ताकि आप लोगों को लगेगा कि हमने जो एग्जाम दिया तो मेरा मार्क्स कितना आया, तो मेरा रैंक कितना आया है। तो परसेंटाइल और रैंक में काफी ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, तो इसलिए आप लोग मेनली इस पॉइंट को फोकस करो। और जो बहुत सारे बोल रहे हैं कि रिजर्वेशन वगैरह, तो वो ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, रिजर्वेशन नहीं हट सकता है। ओके, तो आप लोग उस पर फोकस ना कीजिए, आप लोग 75% फोकस कीजिए, अटेम्प्ट बढ़वाइए। क्लियर। फिर जैसे नीट में आपके पास अनलिमिटेड अटेम्प्ट है, उसी तरह JEE MAINS के लिए भी अनलिमिटेड हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओके, तो इस तरह से आप लोग मेन मेन पॉइंट को अपडेट कीजिए और बिल्कुल जो नीड है उसी को डालिए। ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी डाल दोगे सारा कुछ एक्सेप्ट हो जाएगा। आपसे मांगा गया सजेशन, इसका ये मतलब नहीं है कि आप कुछ भी लिख दो। ओके, तो आप लोग बी केयरफुल, क्योंकि एक्चुअली हो क्या रहा है कि अभी गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर है, तो आपसे मांग रहा है सजेशन, वो सजेशन कितना इंप्लीमेंट होता है, कितना एग्जीक्यूट होता है, ये डिपेंड करता है कुछ दिन के बाद। तो ये आपको 7 जुलाई तक अप्लाई करना है, तो कम से कम जो आपके हाथ में ये एक पावर आया है तो आप लोग इसका यूज कीजिए और मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चों को शेयर कीजिए, ताकि वो इसको अपडेट करेंगे तो 75% criteria Remove हो जाएगा, जो कि काफ़ी राहत होगा, क्योंकि बच्चे अच्छे परसेंटाइल लेके आते हैं लेकिन 75% नहीं होने के कारण वो आईआईटी, एनआईटी या फिर ट्रिपल आईटीज में नहीं जा पाते हैं। ओके, तो वो तो सही मतलब सरासर गलत है, क्योंकि आप JEE MAINS दे रहे हैं, आपका रैंक अच्छा आ रहा तब जाके आपका हो रहा है एनआईटी, आईआईटी या फिर ट्रिपल आईटीज में, तो फिर 75% की जरूरत क्या पड़ती है, तो ये हटना चाहिए। क्लियर। तो आप लोग सात जुलाई तक, 7 जुलाई तक आप लोगों को तो 7 जुलाई तक इस फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। ओके, फटाफट और शेयर कर दीजिए। और जो इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके उन सब बच्चों को नोटिफाई कर दीजिए जो अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और मैक्सिमम बच्चों तक इसको पहुंचा दीजिए। तो ये आपके लिए Good news है, गुड अपडेट है, तो इसको फटाफट फटाफट फटाफट। अगर कोई डाउट, अगर कोई डाउट आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। जो इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good luck, bye bye, have a nice day.